बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalamu Walecum friends, welcome back to my channel Heena be healthy. Friend, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए फिर से एक न्यू success story लेकर आ गई हूँ मेरी सब्सक्राइबर की, जो हमसे करीबन एक साल से जुड़ी हुई हैं। इनकी शादी को छः साल हो गए हैं। इन छः साल में इनके चार मिसकैरेज भी हो गए। लास्ट मिसकैरेज इनका 2017 में हुआ है। उसके बाद में अब तक इनको एक भी बार कंसीव नहीं हुआ था। डॉक्टर ने इनको एचएसजी टेस्ट यानी कि ट्यूब का टेस्ट करवाने के लिए रिकमेंड किया था, लेकिन इनकी आर्थिक स्थिति इतनी नहीं थी कि वो इतना खर्चा अफोर्ड कर सके। फिर ये एक साल से हमारे वीडियोस को देख रही थी, डेली success story वॉच करती थी, अपने आप को मोटिवेट रखने की कोशिश करती थी और डेली वीडियोस को भी देखती थी और कुछ कुछ चीज़ें फॉलो करना भी इन्होंने शुरू कर दिया था। तो फ्रेंड, चलिए देखते हैं मेरी ये सब्सक्राइबर ने कैसे कंसीव किया, क्या इनको प्रॉब्लम थी, कौन सी वो एक ट्रिक फॉलो करके इन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव की है। आज के इस वीडियो में हम उस बारे में जानेंगे। वीडियो अगर आपको दिल से पसंद आता है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपकी फैमिली मेम्बर में, आस पड़ोस में या फिर फ्रेंड सर्कल में कोई इनफर्टिलिटी फेस कर रहा है तो उसके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। मेरी ये सब्सक्राइबर का नाम है ट्रेंडी फैशन बाय अंजू। इनका कमेंट आपने हमारे वीडियोस के नीचे हमेशा देखा होगा। फ्रेंड, मेरे जितने भी पुराने सब्सक्राइबर्स हैं वो इनको ज़रूर जानते हैं क्योंकि इनका कमेंट हमारे वीडियोस के नीचे हमेशा ही आता है। हेलो हीना दी, नमस्ते। समझ नहीं आ रहा है कहाँ से शुरू करूँ। मेरा नाम अंजू है और मेरी एज थर्टी है एंड मेरी मैरिज को सिक्स इयर्स हो गए हैं। मेरे फोर मिसकैरेज हो गए थे मैम, बहुत टूट चुकी थी क्योंकि बहुत इलाज करवाया इनफर्टिलिटी का, पर कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। डॉक्टर ने तो ट्यूब टेस्ट करवाने को बोला था। लास्ट मिसकैरेज 2017 में हुआ था, उसके बाद प्रेगनेंसी ही नहीं रह रही थी। फिर मैंने आपके हीना हेल्थ के वीडियोस देखे और leg up the wall position try की, क्योंकि और रेमेडी यूज़ करने की मेरी हालत नहीं थी, क्योंकि Black Raisin बहुत कॉस्टली होता था। पीरियड मिस हुए तो सोचा टेस्ट नहीं करूँगी क्योंकि हर बार नेगेटिव आता था, पर दिल नहीं माना तो टेस्ट किया और पॉजिटिव। आंखों को विश्वास ही नहीं हुआ। आपका जितना thanks किया जाए उतना कम है। आपने leg up the wall position recommend की। प्लीज़ मेरे लिए प्रे करना दी, मेरा बेबी सही सलामत इस दुनिया में आए। फ्रेंड, मेरी ये सब्सक्राइबर को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स थी। इनका वेट भी गेन हो गया था, इनको थायराइड का प्रॉब्लम था, पीसीओएस का प्रॉब्लम था, एग भी नहीं बनते थे, रप्चर भी नहीं होते थे और शुगर का भी प्रॉब्लम था। इतनी सारी प्रॉब्लम्स में इन्होंने कंसीव किया है सिर्फ वन ट्रिक फॉलो करके, leg up the wall position.
तो फ्रेंड आप देख सकते हैं अंजू ने अपना पॉजिटिव फीडबैक शेयर किया है। शादी के छः साल में इनके चार मिसकैरेजेस हो चुके हैं, लेकिन पिछले चार साल से इनको एक भी बार कंसीव ही नहीं हो रहा था। बहुत इनफर्टिलिटी का ट्रीटमेंट भी इन्होंने करवाया, लेकिन कोई भी तरह का फ़ायदा नहीं हुआ। इन चार साल में कंसीव ना होने की वजह से डॉक्टर ने इनको एचएसजी टेस्ट रिकमेंड किया था ताकि वो ये देख सके कि कहीं ट्यूब्स तो ब्लॉक नहीं है। लेकिन फ्रेंड मेरी ये सब्सक्राइबर इतना खर्च अफोर्ड नहीं कर सकती थी, इसलिए इन्होंने सिर्फ नेचुरल चीज़ों पे ज़्यादा फोकस दिया और हम पे भरोसा रखा। मेरे बहुत से पुराने सब्सक्राइबर्स हैं जिनको कंसीव करने में डिफ़िकल्टी आती है, एक महीना वो टिप फॉलो करते हैं, मुझे कमेंट करते हैं कि मैम मुझे कंसीव नहीं हुआ। तो मैं आपको एक ही चीज़ कहना चाहूँगी, सबकी बॉडी अलग होती है, बॉडी टाइप अलग होता है, उनकी प्रॉब्लम्स भी अलग होती है, तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। कोई एक महीने में कंसीव कर लेता है तो कोई एक साल में कंसीव करता है। तो ये डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी किस तरीके से रिस्पॉन्ड कर रही है। अगर कोई होम रेमेडी उस बंदे को अच्छी तरीके से सूट हो जाती है तो वो एक महीने में ही कंसीव कर जाता है। हमने इनफर्टिलिटी के ऊपर बहुत सी होम रेमेडीज़ निकाली है और बहुत सी ट्रिक आपको बताई है जिससे आप बिना किसी आईवीएफ और आईयूआई ट्रीटमेंट के कंसीव कर सके, जिसका रिजल्ट आपने मेरे चैनल पे खुद ही देखा है। बहुत सी success story आती है। हम जब भी वीडियोस अपलोड करते हैं नीचे आपको पाँच छः दस success story तो आसानी से मिल जाती हैं। अब तक हमारे चैनल से दो ढाई हज़ार महिलाओं ने बिना किसी ट्रीटमेंट और मेडिसिन के कंसीव किया है, तो आप भी कंसीव कर सकते हैं। लेकिन फ्रेंड आपको अपना हंड्रेड परसेंट देना ज़रूरी है और हम पे बिलीव रखना ज़रूरी है। हम आपको जो भी चीज़ें बताते हैं वो नेचुरल होती है, उसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते और आसान सी ट्रिक बताते हैं जिससे आपकी फर्टिलिटी बूस्ट होती है और कंसीव करने में आपको हेल्प मिलती है। मेरी ये सब्सक्राइबर ने सिर्फ leg up the wall position follow करके कंसीव किया है, तो आप भी कंसीव कर सकते हैं। Leg up the wall position ये एक मैजिकल पोजीशन है जो आपका कॉन्सेप्शन अच्छा करने में हेल्प करती है। ये पोजीशन सिर्फ आपको ओवुलेशन डेज में ही फॉलो करनी होती है। ओवुलेशन डेज में जब आप ट्राई करते हैं तो आफ्टर रिलेशनशिप इस पोजीशन को महिलाएं करती हैं 25 टू 30 मिनट के लिए। इससे कॉन्सेप्शन अच्छा होता है और गर्भ धारण करने के चांसेस और भी हाई हो जाते हैं। Leg up the wall position के ऊपर मैंने प्रैक्टिकल वीडियो बनाया है, मिस्टेक्स वाला वीडियो बनाया है, तो आप अगर leg up the wall position follow करना चाहते हैं तो उसका डिटेल वीडियो ज़रूर देखिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। सबसे पहले आपको अपना ओवुलेशन डे ट्रैक करना है। उसके लिए आप Heena health Android application download कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप प्ले स्टोर पे जाके हीना हेल्थ सर्च करके भी हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन में आपको सिर्फ अपनी पीरियड की डेट डालनी है, पीरियड का साइकिल लेंथ डालना है और पीरियड कितने दिन आते हैं वो डालना है और आपका ओवुलेशन ईजिली ट्रैक होके आ जाएगा। अब फ्रेंड आपके पास आपके ओवुलेशन के डेज है।
इन दिनों में ट्राई कीजिए कंसीव करने के लिए, कांटेक्ट में रहिए और आफ्टर रिलेशनशिप महिलाएं leg up the wall position ज़रूर करें ताकि कॉन्सेप्शन अच्छी तरीके से हो सके। बहुत से सिस्टर्स के ये क्वेश्चन होते हैं कि आपके जो एप्लीकेशन है उसके अंदर fertile days and ovulation days आते हैं, तो हम कौन से डेज़ में ट्राई करें। तो fertile days and ovulation days ये दोनों भी काम के हैं आपके अगर आप कंसीव करना चाहते हैं। फर्टाइल डेज़ उनको कहा जाता है जो ओवुलेशन पीरियड से भी अच्छा माना जाता है गर्भधारण करने के लिए, इसलिए आपको फर्टाइल डेज़ के तीन दिनों को भी इस्तेमाल करना है और ओवुलेशन डेज़ के भी तीन दिनों को ज़रूर इस्तेमाल करना है। ये छः दिन आपके पूरे महीने के मोस्ट इंपॉर्टेंट दिन हैं गर्भधारण करने के लिए। फ्रेंड, हर एक कंडीशन पे मैंने वीडियो बनाया है, आपको जो भी प्रॉब्लम है अपनी कंडीशन के अकॉर्डिंग आप मेरे वीडियोस वॉच कीजिए, डेली सक्सेस स्टोरीज़ देखिए ताकि आप लोग मोटिवेट रह सके। कंसीव करने के लिए आपका जो माइंड है वो स्ट्रेस फ्री होना चाहिए और वही स्ट्रेस फ्री माइंड रखने के लिए हम आप लोगों के लिए डेली सक्सेस स्टोरीज़ अपलोड करते हैं ताकि आप लोगों के भी अंदर वो जज्बा आए कि अगर कोई इतनी वर्स्ट कंडीशन में कंसीव कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कंसीव कर सकती। यही रीज़न है फ्रेंड जिसकी वजह से हमारे चैनल पे इतनी success story आती है महिलाओं की। आई होप फ्रेंड आपको एक छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको दिल से पसंद आई होगी। मेरी ये सब्सक्राइबर अंजू के लिए आप ज़रूर प्रे कीजिए, माँ और बेबी दोनों भी हेल्दी रहे। और फ्रेंड आप लोग मुझे मेरे अदर सोशल मीडिया साइट पे भी फॉलो कर सकते हैं जिसका अगेन लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगा। अगर आप लोग मुझसे पर्सनली कंसल्टेशन लेना चाहते हैं रिगार्डिंग योर इनफर्टिलिटी, देन आप यहाँ पे मुझे मेल कर सकते हैं heenafaridi026@gmail.com पे। आपको वहाँ से एक रिप्लाई आएगा जिसके अंदर आपको बताया जाएगा कि किस तरीके से अपॉइंटमेंट ली जाती है और कैसे आपकी मुझसे बात होगी। एकदम सिंपल मेथड है फ्रेंड, अगर आप लोग मुझसे बात करना चाहते हैं या कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस ईमेल के द्वारा आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।